इसके पहले मैंने इसद्याए कि का पहला वीडियो आपके समक्स प्रस्तुत किया था जिसमें मैंने आपको बताया था उत्पादन क्या होता है उत्पादन की अधाना मद्ध कुल उत्पाद उत्पाद स्रीमांत क्या होता है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो आसानी से उपलब्ध हो सके तो आइए देखते हैं उत्पादन फनन क्या होता है उत्पादन फनननना प्रणा पॉदक्शन फननन्न एक वस्त के भौतिक आग़ण तथा वस्त के भौतिक उत्पादन के बीच फ्रमात्मक संबन है है पूड़क्शन फंक्शन इस दर फंक्शनल रिलेशन सी बीट्विन पॉइंटिटीटी जाफ फिज्कल इंपूट एंड इन फिज्कल आउट्पूट आफ जो यहां ध्यान देंगे अब इसको इसकी उधारण द्वारा हम समझते हैं कि उत्पाधन फ़नम क्या होता है यहां हम दिखा रहा है कि उत्पाधन के जो आगत होते हैं जो साधन होते हैं वह क्रिया करके कुछ उत्पाध तयार करते हैं जिसको हमने यहां पर क्यों लिखा है तो यह दिखाता है कि उत्पाधन के साधनों और उत्पाधन के बीच किस प्रकार का क्रियात्मक अर्था तक्निकी संबंद है यहां पर आर्थिक संबंद नहों करके यह तक्निकी संबंद है अर्था एक म इसको और सरता से आप समझना चाहें इस तरह समझ सकते हैं कि मान लिजे कि 10 क्रमिक एक मशीन पर लग करके स्विकाइब पादल करते हैं तो यह 10 क्रमिक हो गया और एक मसीन हो गई इनके बीच कैसा यह इस रूप में दिखाएगा कि 10 क्रमिक और एक मसीन का प्रियूग करके स्विकाइब का उत्पादल होता है अब तक्निकी अगर बदल जाती है तो यह फंक्शनल रिलेशन भी बदल जाएगा अर्था उत्पादन फलन जो होता है वह उत्पादन और उत्पादन के साधनों के बीच फलनात्वक संबंद होता है अब आगे हम देखते हैं कि उत्पादन के कारग कितने प्रकार के होते हैं अर्था उत्पादन के साधन कितने प्रकार के होते हैं तो उत्पादन जैसा कि हमने अभी उधारन लिया था उधारन में हमने बताया था कि उत्पादन कई साधनों के सयोग से होता है तो अगर हम अलपकाल लें तो उसमें कुछ साधन ऐसे होते हैं जिनमें हम परिवर्दन नहीं कर सकते हैं और कुछ साधन ऐसे होते हैं कि अगर उत्पादन अधिक करना है तोन में परिवर्दन कर सकते हैं और कम करना है तो उनकी मात्रा में भी आ परिवर्दन कर सकते हैं जैसे अगर यहां पर हमने उधान दिया कि एक सरमें एक मशीन पर 10 स्रमित लग करके 100 मीटर कपड़े का उठाधन करना है अब इस ब्यापारी के पास 100 मीटर की जगह अगर प्राप्ति किया सकते हो पchemical आप सील लेव्ल हो यहां तो तुम बदलेंगी नहीं इसाइज परिवर्त नहीं परिवर्तित कर सकते हैं भूम मेंने परिवर्त के साधन आपका स्रम रा मैं इनमें परिवर्तम किया है कि तो देख लेते हैं कि इसको कहें कि परिवर्तिक नहीं होता अर्धात यह इस तरह कि साधन मानीजी कोई मशीन इस प्रकार बनी हो कि एक से लेकर के 1000 मीटर के कप्रे का उपादन कर सकती है तो वह मशीन आप चाहे कुछ भी फैक्ट्री आपने कुला आप कुछ भी उपादन नहीं कर रहा है तो यह इवेश्मेंट मशीन पर आपको करना पड़ेगा तो मशीन यहां पर क्या होगी या कि इस्थिर साधन हो गई है ला दूसरा हम लिसी परिवर्तिकार्ख यानी भ्य और फैक्टर परिवरतिकार वे कारत हैrió जिनका प्रयों पुलिवर्ण परिवर्धन होने से प्रिवर्थित होते इसमें इस उधारर hoping आपको बता ता कि एगर यहां बेसा से एलरा आगया तो पादन करता आपको क्या कर पड़ेगा जो उसके परिवर्तन सीर साधने जैसे लेबर की मात्राव बढ़ा देगा रा मटेरियल बढ़ा देगा जिससे की उत्पादन में ब्रिद्धी हो सके तो यहां पर इस उदाराण में लेबर रा मटेरियल क्या है वो परिवर्तिकारक है यह ध्यान देने वाली बाते हैं इस्तिरकारक या परिवर्तिकारक होता है यह क्यों साधरन में होता है दिरकार में कोई भी साधन इस्तिर नहीं होता है क्योंकि दिरकार इतना लंबा समय होता है कि उसमें हम सभी साधरों में परिवर्तन कर सकते हैं तो उत्पादन फलन टाइ करते हैं इतना समय उद्पादन करता है कि पास नहीं होता है कि वह सभी साधनों में परिवर्थन कर सकता है दिरकाली उद्पादन के पास इतना समय होता है कि वह सभी साधनों में परिवर्थन कर सकता है अब हम इसको इसके आगे हम उत्पादन के बारे में जान लिया अब हम यह देखेंगे कि परिवर्थन सीलन पात का नियम क्या होता है